सब्सक्राइब करें आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन बिलती रहे आज की वीडियो में हम एक बहुत ही कमाल की टॉपिक पर बात करेंगे कि Electrical Engineering और Mechanical Engineering में क्या डिफ्रेंस है और कौन सी Engineering best है इस पूरी वीडियो में हम इसी इक बारे में बात करेंगे यूटूब पर मैंने बहुत सारे कमेंट रिसीब किये थे कि सर Electrical और Mechanical Engineering में कौन best आईए मैंको बताईए Competition हमेशा होता रहता है तो देखो जहां पर आती Electrical Engineering की बात तो Electrical Engineering एक अपना अलग क्रेटेरिया है Electrical Engineering में आप करते हो Electrical से चीज़े related होती है उसको करके आप Electrical फिल्ड में ही जॉब कर सकते हो Mechanical का एक अलग है जहां पर Machinery है टूल्स है प्रोडक्शन है वहां पर आप Mechanical Engineering करके जॉब कर सकते हो तो दोनों एक दूसरे से बिल्गुल डिफरेंट है जहां तक रहे स्कोप की बातना देखो स्कोप किसी भी चीज का इंट्रस्ट पर डिपेंड करता है एक अगर आपको एक स्मार्ट फोन लेना है अगर आपका इंट्रस्ट नहीं होगा वह स्मार्ट फोन लेने में तो वह कितना भी अच्छा हो न चाहि means वो एपल का हो अगर आप इंटरस्टेट समझ लोग कि वैसे ही है इंटरस्ट की बात कि कौन सा बंदा electrical engineering में interested है, कौन सा mechanical engineering में interest है, दोनों में जिसमें आप interested हो, वो करो, दोनों का scope है, कभी क्या mechanical की companies बंद हो जा रहे हैं, क्या BMW बंद होगे, क्या Mercedes बंद होगे, कभी नहीं, क्या electrical की companies बंद होगे, जो electrical wires बनाती है, transformer बनाती है, क्या ये सारी companies बंद होगे, नही तो बिना electricity कि आप इस दुनिया में कुछ कर ही नहीं सकते हो, तो आप कैसे कैसे सकते हो कि electrical engineering का scope कम है, मतलब कि ये मैं नहीं करा हूँ कि electrical engineering करके आप electricity में ही जाओ, NDPC, BHL, Gail, Sale में ही job करो, और भी कई सारे sectors हैं जिसमें आप जैसे Sony है, Panasonic है, Samsung है, LG है, इन सम्में वे electrical engineers की बहुत अच्छी खासी vacancies है, बस हमें समझने की जुरूत है, मैंने बोला ना, practical knowledge बहुत होना चाहिए आपको, आपको वही knowledge बहुत strong बनाएगा, तो दोनों engineering का इसको बहुत अच्छा है, आप लोग tension मत लीजिए, लोगों के बहुत है कि मैंने किया, मैं जॉब नहीं पाएगा, अरे क्या हुआ यार आपने नहीं किया, तो क्या आप जॉब नहीं पाएगा, कुछ न कुछ कमी जरूर होगी उनमें, जो वो जॉब नहीं पाएगा, उस field में या उस sector में, अगर हम बात करते हैं, देखो, उसमें सो बात कर लें, कि आपके interest की बात, अगर आप interested हो, कि मुझे जॉब लेनी, आप जॉब में एक बार आपका interest जग गया, तो आपको उसी field में इतनी दूर तक चले जाओगे, कि आपको खुद नहीं पता कि मैं कहां तक आगया इस field में, सबसे बड़ी बात होती है, interest की बात, हम engineering तो कर लें, जैसे मैंने electronics engineering कर लें, बट मेरा electronics में मन नहीं लगता, फिर मैंने IT फील में अपने आपको switch किया, software engineering में shift किया, जहां पे मेरा बहुत जादे मन लगता है, और उसके बाद फिर, बहुत सारे मेरे दोस्त हैं, जोनों उन्हें electronics engineering करके, foreign country में अच्छे-च्छे package पे job कर रहे हैं, तो वो होता interest वाली बात है, जब हम engineering करने जाते हैं, तो हमें कुद नहीं पता होता है, तो हम सोचते हैं, भाईया, हमारे रिष्टेदार ये ब्रांचे कर रहे हैं, स्कोप अच्छा इसी ब्रांचे मैं भी कर लेता, वहाँ वो point होता है, जहां पे आपको actual decision लेना होता, वहाँ पे अगर आपने सही decision ले लिया ना, तो आपका career, मतलब boom करने से कोई रोकी नहीं सकता है, तो ये था मतलब दोन एंजिनिंग में, चाहे वो electrical एंजिनिंग में, चाहे mechanical एंजिनिंग में, कोई भी एंजिनिंग बकवास नहीं है, दोनों बैस चाहें, अगर आप interested है, तो जरूर करिए, और सही से करिए, तो में दोस्तों वीडियो आपको पसंद है होगी, वीडियो को लाइक से केमेंट करना ना बोला, थैंक यू, जय हिंद, नमस्कार दोस्तों,